ये जो प्रेम है ना ये ज़्यादा दिन तिकता भिटता नहीं है क्योंकि ये आवेग जैसा होता है ये इंपल्स है एक कुछ खास करह का हार्मोन हमारे माइन में बनता है उसका हमाना है दोपा माइन और दोपा माइन एक हकेला हार्मोन है जो थोड़ी देर ही तिकता है तो प्रेम भी दोपामाईन का असर है थोड़ी देर तिकता है उसके बाद खतब हो जाता है इस्प्री में भी पुरुष में और जब प्रेम खतब हो जाता है तब जीवन में असी संघर शुरू होता है असी प्रेम दिवाल जो होते हैं न इनमें आपसर देखा कि विवा होते ही प्रेम थोड़े दिन में फना हो जाता है खाली दिवाल रह जाता है लब चला जाता है मैरीज रह जाती है और वह ऐसी घिसटी है जैसे एक ताइम का आदमी घिसट आप और आप घीवन ने कोई फैसला करें तो किसी आवेग में ना करे कि कभी भी जब आपके मत में इंपल्स बहुत जादा हो तो कोई फैसला मत करिए क्योंकि फैसले के गलत होने की शक्किता सबसे जाए इंपल्स बहुत है तो एक बाद या रेखिए दोपामाइन नाम का हार्मोन बहुत है और यह हार्मोन है विवेग को खतम कर देता है विवेग काम ही नहीं करेगा फैसला गलत होगा जीवन भर आप पच्टा नहीं कि हमने एक समय पे छोटा सा गलत पैसला किया उसका दुष्परिणाम जीवन भर बुवत ना पड़ा तो यह आप मत करिए प्रेम करिए लेकिन विवाह करने से पहले इन बातों का ध्यान मैं यह नहीं कहता कि प्रेम मत करिए प्रेम तो बहुत आवश्यक है जीवन को आगे बढ़ाने के लिए लेकिन प्रेम का आवेग खतरना है प्रेम खराब नहीं है उसमें जो आवेग है इंपल्स है वो बहुत खतरना है उसको ध्यान रखिए आपकी संतान के विशर में जित दो आवेग करिए